नमस्कार दोस्तों, सुरभि यानी कि आपकी अनिका की कुछ तस्वीरों को देखकर लगी है फैंस के दिलों में आग। आजकल कई सारी एक्ट्रेस अपनी हॉट अदाओं के जलवे दिखाने में व्यस्त हैं। ऐसे में टीवी एक्ट्रेस सुरभि ने अपनी सेक्सी अवतार में सभी को मदहोश कर दिया है, जो साफ-साफ तस्वीरों में नजर आ रहा है। अपनी लेटेस्ट तस्वीरों से सुरभि ने सभी को दीवाना कर दिया है। इन तस्वीरों में वे ग्रीन आउटफिट पहने सेक्सी अदाएं देती हुई नजर आ रही हैं, जो आप सब इन तस्वीरों में देख सकते हैं। केवल इतना ही नहीं, उन्होंने हॉट फोटो इंस्टाग्राम पर भी शेयर की है और इंस्टाग्राम पर आग लगा दी है। इन फोटो में वे किसी सेक्सी पोज देती हुई नजर आ रही हैं और वो बहुत ही ज्यादा बोल्ड लुक में नजर आई हैं। आप देख सकते हैं कि इस फोटो में वह वाकई में बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही हैं। ishqbaaz फेम सुरभि की हॉट लुक को काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। वे अपने सुंदर और स्टाइलिश लुक से फैंस को खूब ज्यादा रिझाती हैं। वे ऐसी टीवी एक्ट्रेस हैं जिन्हें सोशल मीडिया पर खूब ज्यादा पसंद किया जाता है। वे अपनी अदाओं से इंस्टाग्राम पर आग लगा देती हैं। सुरभि बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव हैं और वो अपने हॉट अंदाज के लिए इन दिनों खूब ज्यादा सुर्खियों में है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि ishqbaaz फेम खिड़की तोड़ अनिका को हमेशा से फैंस का प्यार मिला है, सपोर्ट मिला है और इसी के चलते ishqbaaz से जैसे ही सुरभि ने अलविदा लिया तब से ishqbaaz की जो टीआरपी है उसमें भारी गिरावट आई है और इस सीरियल की कहानी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर सी पड़ गई है और लोग इस कहानी को पसंद नहीं कर रहे हैं क्योंकि सिर्फ वो सुरभि को इस सीरियल में पसंद कर रहे थे। और जो शिवाय और अनिका की नोकझोंक थी, जो रोमांस था और जो भी एंटरटेनमेंट होता था वो लोगों को काफ़ी ज़्यादा लुभाता था। लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है। शिवाय की जो कहानी आगे बढ़ चुकी है और जो लीप आया है उसने कहानी को काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर कर दिया है। तो अब लोग काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं कि खिड़की तोड़ अनिका की फिर से एक खिड़की तोड़ एंट्री हो जाए किसी सीरियल या फिर किसी शो में। लेकिन अभी शायद जो सुरभि हैं वो अभी व्यस्त हैं अपनी हॉलीडेज स्पेंड करने में, एंजॉय करने में, लेकिन जल्द ही वो दोबारा से छोटे पर्दे पर वापसी करने वाली। हो सकता है कि शिवाय और अनिका की आपको दोबारा से एक जो रोमांस था, जो उनकी केमिस्ट्री है, दोबारा से छोटे पर्दे पर आपको दिखाई दे, क्योंकि खबरें ये आ रही हैं कि संजीवनी 2 जो सीरियल होगा उसमें ये दो किरदार आपको नजर आएंगे जो कि एक कपल के रूप में होंगे और दोबारा से एक दमदार वापसी करके ये सुरभि और शिवाय की एंट्री होगी। अगर आप भी इस सीरियल के लिए एक्साइटेड हैं और आप भी चाहते हैं कि सुरभि और शिवाय दोबारा से लौट आए, यानी कि छोटे पर्दे पर अपनी केमिस्ट्री लेकर लौटें, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। Thank you so much. Keep watching Todez for more news.